कॉंग्रेस अध्याक्ष सूनिया गांधी आज संसत के आगामी श्वीत कालीन सत्र में सरकार को खेरने के लिए लोकसभा और राजसभा में पार्टी के वरिशुत सांसदों के साथ बैठक करेंगी संसद में किन मुद्दों को उठाना है और मोदी सरकार को खेरने के रणीती पर चर्चा होगी सूत्रों के मुताबिक किसानों के मुद्दे और महंगाई समेट करीब 15-16 मुद्दे हैं जो कॉंग्रेस संसद के श्वीत कालीन सत्र में उठाएगी कुछ दिन पहले कॉंग्रेस अध्यक्ष सुन्या गांधी के साथ पार्टी नेताओ की हुई वर्चुल मिटिंग में भी तैह हुआ था कि संसद में इस बार महंगाई पेगासिस, बेरोजगारी, श्वीन का मुद्दा और कोविट जैसे मामलों पर मोदी सरकार को खेरने की कोशिश होगी, जानकारी के मुताबिक बैठक शाम चार बजे होगी जिसमें तमाम मुद्दों को लेकर रणनीती तयार की जाएगी कि संसत के श्वीत कालिन सत्र में किस तरह सरकार को घेरा जाए और कौन से मुद्दे होंगे, देखिए, बिरोजगारी हो, महंगाई हो, इ किया जाएंगे, मंता चत्रवेदी, हमारी समधाता, इसी खबर पर हमारे साथ जुन चुकी है, जादा जानकारी के साथ, मंता जानकारी जाहेंगे, एहम बैठक कॉंग्रिस करने जारे किस तरह से अब सरकार को घेरा जाए और किस तरह से तमाम मुद्दों को लेकर सवाल ज किस को लेकर घेरना है, इस तरह से सवाल उठाना है विपक्षी दर्लुक, उसको लेकर एक बड़ी रणीती सोनिया गादी के आवाज पर बनाई जाए कि जिसको लेकर सोनिया गादी ने बैठक बुलाई है, क्योंकि अगर इस वासी मुद्दे की बात करें, तो केसान आंद बिल्कुल तो देखें, इस तरह से हमारी समवराता हमें बता रहे हैं, क्योंकि एहम बैठक इसको बाना जा रहा है, क्योंकि चुनाफ करीब हैं और श्वीत कालीन सत्र भी सामने हैं, तो उससी से पहले, ठीक पहले, कॉंगर्स की तरफ से यह एहम बैठक आज पीज आ रही और प्रेस दा बेल आइकन, नेवर मिस एनी अपडेट